Point to point discuss होगा। पहले तो देखो रिजल्ट देख लेंगे आ, किसके कैसे रिजल्ट आए, क्योंकि आज का रिजल्ट स्पेसिफिक एक्शन चल रहा है। आप देखोगे मार्केट में जिसके रिजल्ट अच्छे आते हैं काफ़ी ज़्यादा भाग जाते हैं स्टॉक, थोड़े से भी एवरेज या फ्लैट रिजल्ट होते हैं स्टॉक दस दस परसेंट गिर रहे हैं आजकल। तो स्टॉक स्पेसिफिक आपको देखने को मिलेगा पूरे मार्केट में। और इसके अलावा मार्केट की आज बात करें तो मार्केट स्लाइटली पॉजिटिव है, ग्लोबल मार्केट डाउ भी पॉजिटिव था और इसके अलावा आप देखोगे एस जी एस निफ्टी भी पॉजिटिव में था। तो ये तो हो गई भाई थोड़ी ग्लोबल मार्केट की बात। अब रिजल्ट की बात कर लेते हैं। कोलगेट, कोलगेट के रिजल्ट फ्लैट थे तो आज गिरावट हो सकती है, कोलगेट में भाई नज़रें बना के रख सकते हैं। इंडस टावर के आउटस्टैंडिंग रिजल्ट थे और आउटस्टैंडिंग रिजल्ट इसका मतलब काफ़ी बढ़िया रिजल्ट हैं, तो इस पर भी नज़रें बना सकते हैं। और इसके अलावा देखोगे सीएट के रिजल्ट भी मतलब ऐसे ही थे, ओके ओके फ्लैट रिजल्ट थे, तो मुझे इसमें भी दिख रही है भाई गिरावट हो सकती है सीएट में। इसके अलावा एस आर एफ के अच्छे रिजल्ट थे, पॉजिटिव में रिजल्ट हैं, वेरी पॉजिटिव। तो एस आर एफ के रिजल्ट अच्छे हैं। केमिकल सेक्टर में नवीन फ्लोरिन के रिजल्ट अच्छे नहीं आए थे, उसकी वजह से एक निगेटिव टोन सेट हो गई और फिर काफ़ी सारी कंपनियां केमिकल वाली सारी गिरने लगी। अभी एस आर एफ के रिजल्ट अच्छे आए हैं तो मे बी हो सकता है इसमें तेज़ी हो। इसके अलावा देखोगे कोफोर के रिजल्ट ठीक आए हैं, इतने कोई खास नहीं आए हैं, मतलब पॉजिटिव में हैं लेकिन फिर भी इतने ठीक नहीं है, मतलब ओके ओके हैं, तो इतना कोई भागता हुआ आपको दिखेगा नहीं ये स्टॉक जिस तरीके से एल टी आई भागा था। टेक महिंद्रा के भी पॉजिटिव में है पर ओके ही ओके रिजल्ट हैं, मतलब ठीक है, गुड रिजल्ट बोल सकते हो पॉजिटिव में, पर इतने ज़्यादा कोई आउटस्टैंडिंग रिजल्ट नहीं है। इसके अलावा नैरो लेग के फ्लैट रिजल्ट हैं, एशियन पेंट के भी रिजल्ट ठीक नहीं थे और इसके भी फ्लैट है, तो इसमें भी काउंटर में गिरावट मिल सकती है नैरो लेग में। और बात करोगे इसके अलावा द्वारकी शुगर के काफ़ी बढ़िया रिजल्ट हैं। शुगर सेक्टर में अगर आप देखते हो तो द्वारकी शुगर पे नज़रें बना के रख सकते हो। इसके अलावा अगर बात करें और किसके हैं, H D F C M C के रिजल्ट आए थे तो इसके भी ओके रिजल्ट हैं, मतलब इतने ज़्यादा कोई खास रिजल्ट नहीं है, बस ठीक ठाक हैं, ये बोल सकते हो हाँ ठीक रिजल्ट हैं। होम फर्स्ट फाइनेंस के रिजल्ट काफ़ी बढ़िया हैं, काफ़ी अच्छे आए हैं। ये I P O listed हुआ था तो होम फर्स्ट फाइनेंस पे नज़रें बना के रख सकते हो, अभी थोड़े दिनों पहले इसका I P O आया था तो रिजल्ट अच्छे हैं। सी एस बी बैंक के भी रिजल्ट ठीक आए हैं। और इसके अलावा अगर बात करोगे, ये रिजल्ट बता रहा हूँ मैं अब, ये तेईस तारीख वाले रिजल्ट, ये तो हो गए भाई पच्चीस वाले रिजल्ट। और आपने देखा होगा आईसीआईसीआई बैंक के रिजल्ट काफ़ी अच्छे आए थे, उसके बाद दस परसेंट इसमें भागा था। टाटा कंज्यूमर के रिजल्ट फ्लैट थे और उसमें गिरावट हुई थी। तो ये देखो रिजल्ट के स्पेसिफिक एक्शन हो सकता है। अब टाटा आईसीआईसीआई बैंक में कल जो तेजी आनी थी आ गई, आज हो सकता है कंसोलिडेशन हो। रिजल्ट रिजल्ट स्पेसिफिक देख देख सकते हो कि भाई चल रहा है आजकल माहौल। अब IRCTC बात कर लेते हैं। ऑल दो IRCTC हमने कई बार डिस्कस कर लिया है, तो अगेन अगर उनतालीस सौ, चार हज़ार, सैंतीस सौ से आप चार हज़ार के बीच में कहीं पर भी एक अपना जीटीटी लगा के डाल सकते हैं। आज अगर मिलता है तो ऐसा नहीं कि उससे नीचे भी चला जाए तो मैं बिल्कुल घबरा जाऊं, मान लो दस परसेंट या पंद्रह परसेंट नीचे चला भी जाए तो ऐसा नहीं घबरा जाऊं फिर मैं खरीदूँ ही ना। तो अपना एक जीटीटी डाल सकते हो, सैंतीस सौ रुपये के आस में लगा के डाल दो कि भाई ठीक है, अगर मिल जाएगा तो ठीक है, वेल एंड गुड, नहीं तो अगर कंसोलेशन होता है तो चार हज़ार के आसपास देखेंगे। अभी अगर कुछ दिन यहीं कंसोलेशन हुआ इसी रेंज में, चार हज़ार की रेंज में, तब तब खरीद लेंगे, नहीं तो नीचे जी टी टी डाल के डाल सकते हो। और स्टॉक के देखो कोई फंडामेंटल में वो नहीं आया है, चेंजेस नहीं आए हैं। जब स्टॉक ये भाग रहा था, यहाँ से रैली दिखा रहा था, मुझे तब भी पसंद था, और स्टॉक गिर रहा है तब भी मुझे काफ़ी पसंद है। ऐसा नहीं कि मेरे व्यू चेंज होगा कि अब I R C T C ख़राब हो गया है, अब मैं लुट गया, बर्बाद हो गया। मैं तो उस समय खरीद ही नहीं रहा था, और मैंने तो आपको भी कहा था, बताया था कि भाई भागते हो स्टॉक के पीछे मैं नहीं जाता, आएगा तो ठीक है, मौका आए तो आए, नहीं आए तो कोई बात नहीं, अपॉर्चुनिटी मिस हो जाए। और मैंने बताया था मार्केट में एक करेक्शन थोड़ा सा आना है, थोड़ा बहुत जो भी प्रॉफिट बुकिंग आई, मार्केट ने अठारह हज़ार का सपोर्ट ले लिया है, तो आज मार्केट थोड़ी तेज रह सकती है, तो मैं भी देखना पड़ेगा। अगर चार हज़ार के आसपास कंसोलिडेशन करेगा कुछ दिनों तक और यहाँ बेस बनाएगा तो चार हज़ार पर टिप लगाऊंगा, और अगर, अगर यहाँ से और नीचे आएगा तो सैंतीस सौ का एक भाई लगा के रखा है जी टी टी, इसके अलावा नीचे और जी टी टी लगा के रखूँगा पच्चीस सौ पर और क्वान्टिटी ऐड करूँगा। मैं तो भाई खरीदने जा रहा हूँ, बाकी आपकी मर्जी है, जो मैं करता हूँ वो मैंने आपको बता दिया है। आ, फिर आप लोग कहे कि भाई मुझे बताया नहीं, अब मुझे पता नहीं चला, तो भाई जो मैं मेरे व्यू है जो मैं खुद करता हूँ वो मैं बता देता हूँ आपको। आर एस आई वीक हुई है, यहाँ पे भी सेल सिग्नल बना है, तो यही है। बाकी अगर ऊपर कहीं खरीदा हुआ तो घबराने की जरूरत नहीं है, ठीक है, खरीद लिया तो कोई बात नहीं, अच्छा स्टॉक है। शॉर्ट टर्म में पेन तुम्हें रह सकता है, पर ये नहीं लॉन्ग टर्म में तुम भाई तुम्हें दिखेंगे अच्छे खासे रिटर्न। मेरे ही चौदह सौ रुपये पे मैंने खरीद रखा था ओ एफ एस के आसपास में, एक साल कंसोलिडेशन करा था तो मुझे भाई मैं ऐसा ऐसे कहता एक साल से भाई चौदह सौ रुपये से ही चौदह सौ के आसपास ही घूम रहा है, एक साल कुछ रिटर्न ही नहीं दिए, और जब रिटर्न देने पाया तो आ, कुछ ही दिनों में चला गया छः हज़ार, मतलब ढाई सौ तीन सौ परसेंट के रिटर्न हो गए थे, मतलब विद इन सिक्स सेवन मंथ के आसपास। तो ये ऐसे ही चलते हैं स्टॉक, अभी गिरावट हो रही है, बाद में कंसोलिडेशन होगा, फिर जब ये भागने पाएगा तब लोग इसके पीछे भागेंगे, और हमारे पास पहले से ही होगा तो हमें अच्छे रिटर्न मिलेंगे। जब जब लोग कहेंगे कि आपने कब खरीद लिया था, हमें तो पता ही नहीं चला, तो भाई जब हम खरीदते हैं, जब भाई लोगों में पैनिक होता है, फियर होता है, और उसी का हम फ़ायदा उठाते हैं। बाकी आपकी मर्जी है, आपका पैसा है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से पूछ सकते हो, अपना एक व्यू बना सकते हो, और लॉस बुक करने की ज़रूरत नहीं है। आ, मतलब अगर ऊपर खरीद लिया नीचे एवरेजिंग कर सकते हो, जो दो लेवल पर सैंतीस सौ पर जी डी डाल देना, और यहाँ नीचे और आए तो और एवरेजिंग करेंगे, हमें कोई दिक्कत नहीं है। मैं तो बिल्कुल डर नहीं रहा हूँ I R C T C, इससे पहले हमने कई और भी स्टॉक डिस्कस किए हैं, तो मैं नहीं डर रहा इसमें बिल्कुल भी। बाकी आपकी मर्जी, आपका पैसा, फाइनेंशियल एडवाइजर पूछ सकते हो, अपना एक व्यू बना सकते हो। और लास्ट में यही कहूँगा, सुननी सबकी है, करनी अपनी है। आ, जो भी लोग कहते हैं कहने दो, तुम्हें जो करना है वो करना है, बाकी कोई चैनल वाला क्या कह रहा है, कौन क्या कह रहा है, उससे कोई ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता। और यही है, बाकी कर देना, सब्सक्राइब कर देना चैनल पर नया है, और वीडियो को लाइक भी कर देना, दोस्तों का शेयर भी कर देना। जय हिंद दोस्तों।